राजस्थान सरकार के मंत्री महेश जोशी के बेटे रोहित पर लगे दुष्कर्म मामले में अब रोहित ने दिल्ली हाई कोर्ट में युवती पर हनीट्रैप में फंसाने की याचिका दायर करते हुए उसके खिलाफ दर्ज एफआईआर को रद्द करने की मांग की है। गहलोत सरकार के मंत्री महेश शर्मा के पुत्र रोहित जोशी पर लगे दुष्कर्म के आरोप के बाद यह मामला लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। युवती ने रोहित के खिलाफ दिल्ली में मामला दर्ज कराया था। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में जयपुर में डेरा डाला हुआ था। रोहित को 18 मई को दिल्ली पुलिस के समक्ष पेश होना था, लेकिन रोहित दिल्ली पुलिस के समक्ष पेश नहीं हुए। रोहित ने दिल्ली हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की है, जिसमें उसने इस मामले को हनीट्रैप का मामला बताया। साथ ही याचिका में कहा गया कि उसकी युवती से फेसबुक के जरिए दोस्ती हुई थी, लिव इन में भी रहे और सहमति से संबंध भी बनाए। साथ ही 8 जनवरी को दोस्तों के साथ सवाई माधोपुर जाने की बात भी स्वीकार करते हुए कहा कि वहां भी युवती की सहमति से संबंध बनाए, लेकिन युवती द्वारा उस पर पत्नी के तलाक देने के लिए दबाव बनाया जा रहा था। उसे ब्लैकमेल कर फरवरी 2022 को नोटरी से तस्दीक कराकर लिव इन में रहने का भी दबाव बनाया गया। उसने युवती को महंगे महंगे गिफ्ट भी दिए। युवती द्वारा उसे ब्लैकमेल किया जा रहा था, इसलिए उसके खिलाफ एफआईआर को रद्द किया जाए। मामला राजस्थान का था, लेकिन पीड़िता को यहां रोहित के पिता के मंत्री होने के चलते राजस्थान पुलिस से न्याय की उम्मीद नहीं थी, इसलिए पीड़िता ने दिल्ली के सदर थाने में मामला दर्ज कराया था। शिकायत में बताया कि रोहित जोशी शादी का झांसा देकर जनवरी 2021 से अप्रैल 2022 तक उसका शोषण करता रहा। पीड़िता जब रोहित की हरकतों का विरोध करती तो उसके साथ काफी मारपीट की जाती। पीड़िता ने रोहित पर सवाई माधोपुर, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली और जयपुर में अलग-अलग स्थानों पर देह शोषण करने के आरोप लगाए। इसके साथ ही पीड़िता ने रोहित पर उसके पिता महेश जोशी की धौंस दिखाकर पूरे परिवार को जान से मारने की धमकी देने और ब्लैकमेल करने के भी आरोप लगाए। पीड़िता ने रोहित और उसके पिता महेश जोशी से अपने और परिवार को जान का खतरा बताते हुए दिल्ली पुलिस से सुरक्षा प्रदान करने की भी गुहार लगाई। पुलिस ने रोहित के जयपुर आवास पर दबिश दी, लेकिन रोहित भूमिगत हो गया। पुलिस ने रोहित के घर नोटिस चस्पा कर 18 तारीख को इस मामले में दिल्ली पुलिस के अनुसंधान अधिकारी के समक्ष पेश होने को कहा था, लेकिन 18 तारीख को रोहित पेश नहीं हुआ।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.